हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग इमरजेंसी के बारे में जानेंगे कि इमरजेंसी होता क्या है। व्हाट इज इमरजेंसी? तो इमरजेंसी क्या क्या होती है साइट पर, अब खास करके हम कंस्ट्रक्शन साइट पे देखेंगे या इंडस्ट्रियल साइट में, तो उसमें क्या क्या इमरजेंसी हो सकती हैं वो हमको पता होना चाहिए, उसके बारे में देखते हैं। तो व्हाट इज इमरजेंसी? इमरजेंसी क्या होता है? An emergency is an urgent, unexpected and unusually dangerous situation that poses an immediate risk to health, life, property और environment, that is called emergency. तो इसी को जो है इमरजेंसी बोला। इमरजेंसी अर्थात आपातकालीन स्थिति, अचानक सडनली ऐसा कुछ हो जाए जो किसी को पता न हो और उसमें जो है जान जाने की संभावना हो और प्रॉपर्टी लॉस होने की संभावना हो, जिससे कि इन्वायरमेंट भी जो है पोल्यूटेड होने का, इन्वायरमेंट के लिए हानिकारक हो, ऐसी सिचुएशन जब अचानक क्रिएट हो जाती है तो उसी को इमरजेंसी बोला जाता है। तो इमरजेंसी साइट पर कौन-कौन सी हो सकती हैं? फायर एंड एक्सप्लोजन, आग लग सकती है और ब्लास्ट भी हो सकता है। इलेक्ट्रिकल शॉक, किसी को भी इलेक्ट्रिकल शॉक लग सकता है जिससे कि लोगों की जान जा सकती है। फूड पॉइजनिंग, जो खाना खाते हैं उसमें जहर हो सकता है, खाने की वजह से आदमी को किसी प्रकार की बीमारी हो सकती है, उसको जो है स्व-, स्वास्थ्य के लिए डेंजरस हो सकता है वह फूड्स, तो वह जो है इमरजेंसी में आता है। इक्विपमेंट फेलुअर, आपका साइट पर जो इक्विपमेंट यूज करते हैं तो वह फेल हो सकता है, उसके गिरने से लोगों की लाइफ जा सकती है, मटेरियल लॉस हो सकता है, तो यह जो है इमरजेंसी में आता है। कोलैप्स ऑफ स्ट्रक्चर, बिल्डिंग और क्रेन, तो आपका जो स्ट्रक्चर है, जो आपने बिल्डिंग बनाया है, बिल्डिंग गिर सकती है, टावर क्रेन है तो टावर क्रेन गिर सकता है, तो ऐसी इमरजेंसीज हो सकती हैं, तो वो इमरजेंसी में आते हैं। Discharge of land, water and emissions to air, जैसे कि लैंड है, जमीन है, उसमें कोई हम केमिकल डालते हैं तो उससे लैंड पोल्यूशन होता है। वाटर है, वाटर में हम कोई केमिकल, पानी में जो है किसी प्रकार का केमिकल अगर डालते हैं, या फिर जो कंपनीज हैं, इंडस्ट्रियल कंपनी के जो केमिकल्स जो रहते हैं, वेस्टेज केमिकल रहते हैं, पानी उसका गंदा पानी रहता है, वो जो है नदी नाले में जाता है, समुद्र में जाता है, उससे वाटर पोल्यूशन होता है। दूसरा जो है इमिशन टू एयर, तो हवा में जो अगर कुछ चीज़ें हम ज्वलित, ज्वलित करते हैं, कुछ चीज़ों को जलाते हैं, जिससे कि जो है वो हमारा इन्वायरमेंट, हमारा हवा दूषित होता है, उसको जो है इमिशन ऑफ एयर या फिर जो है एयर पोल्यूशन बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से भी इमरजेंसीज साइट पर हो सकती हैं। इसके बाद ड्राइंग ऑफ कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, तो क-, जो साइट पर काम कर रहे होते हैं, जैसे कि जहाँ पर जो है एक्सकेवेटेड एरिया है या कहीं पर आपने पिट छोड़ा हुआ है, खड्डा छोड़ा हुआ है, ऐसे में जो है पानी जमा होगा, पानी जमा होगा तो उसमें वर्कर्स गिर सकते हैं, वर्कर डूब सकते हैं, तो उसमें जो है यह भी इमरजेंसी साइट पर हो सकती है।
दूसरा जो है oil and chemical spillage. Oil chemical site पर आप यूज करते हो, वह जो है ज़मीन पे गिर सकता है। ज़मीन पे गिरेगा तो फिर लैंड पोल्यूशन होगा उस, और दूसरा जो है वह अगर छन के पानी के में जाके मिलेगा, ज़मीन से छन के पानी में जाके मिलेगा तो पानी उधर वाटर पोल्यूशन भी हो सकता है, तो यह भी इमरजेंसी साइट पर हो सकती है। गैस लीकेज है, गैस लीकेज जैसे कि आप एलपीजी यूज कर रहे हो और किसी प्रकार का जो है गैसेज जो हानिकारक गैसेज हैं उसको यूज करो तो वो हवा में लीकेज हो सकती है, तो वह इमरजेंसी भी आ सकता है। जैसे अगर आप देखेंगे तो भोपाल गैस कांड आप लोगों को मालूम होगा, तो उसमें जो है बहुत सारे लोगों की लाइफ गई थी, तो ये गैस लीकेज की वजह से हुआ था। अर्थक्वेक है, अर्थक्वेक अर्थात भूकंप आना, भूकंप आने की वजह से भी बिल्डिंग गिर सकती है, बिल्डिंग धस, जमीन धस सकती है, इससे क्या है उसमें भी आदमी का जान जाने का लोगों का चांसेस रहता है, तो ये मटेरियल लॉस भी हो सकता है और जो है लाइफ लॉस भी हो सकता है, तो यह भी इमरजेंसी में आता है। लैंड स्लाइड्स है, आपका एक्सकवेटेड एरिया है तो वहाँ पे अगर अंदर में कोई कार्य कर रहा है तो वहाँ पे लैंड स्लाइड हो सकता है, आदमी के ऊपर जो है आदमी अगर काम कर रहा है तो उसके ऊपर ज़मीन गिर सकती है, मिट्टी गिर सकती है, तो इससे भी इमरजेंसी आ जाती है, तो यह भी इमरजेंसी के अंतर्गत आता है। फ्लड्स है, फ्लड अचानक जो है बाढ़ आ जाना, बाढ़ आ जाती है, जैसे बारिश हो रही है और बाढ़ आ जाती है तो उसमें भी आदमी के लिए भी नुकसानदायक, मतलब वहाँ पे भी लाइफ थ्रेट होने का चांसेस रहता है, तो यह इमरजेंसी में आता है। साइक्लोन है, साइक्लोन अगर आ गया, तूफान किसी प्रकार का आ गया तो उससे भी जो है लाइफ लॉस होने का और मटेरियल लॉस होने का चांसेस है, इमरजेंसी में आता है। कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन आप लोगों ने देखा है, इसके पहले कितना बड़ा जो है नुकसान हुआ दुनिया में, तो यह भी एक इमरजेंसी के अंतर्गत आता है। स्ट्राइक है, स्ट्राइक की वजह से जो है लेबर जो साइड पे काम करने वाले लोग हैं वो स्ट्राइक कर देते हैं तो पूरा काम बंद हो जाता है, वहाँ पर भी इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट हो सकता है, इससे भी नुकसान होता है, तो यह इमरजेंसी में आता है। वार है तो युद्ध जो होना, युद्ध हो जाता है, लोगों में लड़ाई मार झगड़ा हो जाता है, तो यह भी एक प्रकार की इमरजेंसी है। दूसरा लाइटनिंग है, लाइटनिंग अर्थात जो है आकाशीय बिजली गिरना, तो आकाश से जो बिजली गिरती है उससे जो नुकसान होता है, लोगों की जान जाती है, उसको भी जो है इमरजेंसी के अंतर्गत देखा जाता है।
यह सभी।
सभी जो है इमरजेंसी के अंतर्गत आते हैं। और भी बहुत सारी इमरजेंसीज हैं जो भी होता है साइट पर, आप उसको अगर इमरजेंसी प्लान बनाते हैं तो उसमें ऐड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये सभी हमारे इमरजेंसीज थे। धन्यवाद दोस्तों।